साईं की बात। बच्चे, तुम तो मेरे रंग में रंग चुके हो। मैंने तुम्हें अपने रंग में रंग दिया है। तुम इस कदर मेरे रंग में रंग चुके हो ना कि मैं तुमसे क्या कहूँ। तुम इस कदर मेरे दीवाने हो चुके हो, मुझसे प्यार करने लगे हो ना कि तुम्हें जहाँ भी दिखता हूँ, मैं दिखता हूँ। तुम जिस भी ओर देखते हो, वहाँ तुम्हें मैं नज़र आता हूँ, चाहे वो कोई चीज़ हो, चाहे वो कोई इंसान हो, कुछ भी हो। इस तरह का प्यार तुम्हारा मुझसे हो चुका है, इस तरह का जुड़ाव तुम्हारा मुझसे हो चुका है ना कि तुम मेरे रंग में रंग चुके हो। और जो तुम्हें ये केसरी रंग बहुत पसंद है ना, ये मेरा ही रंग है। ये केसरी रंग मेरा रंग है और मैं हमेशा ना तुम्हें इसी रंग में दिखाई देता हूँ। मुझे पता है कि तुम्हारा ये मन पसंदीदा रंग बन चुका है। जब भी मैं तुम्हें दिखाई देता हूँ ना तो इस नारंगी भेस में दिखाई देता हूँ। जब भी तुम्हें मेरे दर्शन होते हैं तो नारंगी रंग में होते हैं। तुम मुझे नारंगी रंग में देखना चाहते हो। तुम ना बहुत प्यार करते हो नारंगी रंग से, क्योंकि मेरा रंग नारंगी है। मैं वस्त्र ज़्यादातर नारंगी पहनता हूँ, तुम्हें पता है। और सुनो मेरे बच्चे, जो मेरे बच्चे सुबह उठकर ब्रह्म मुहूर्त को संभाल रहे हैं ना, वही मेरे बहुत लाडले, बहुत प्यारे बच्चे हैं। क्योंकि कुछ ही चुनिंदा बच्चे मेरे ऐसे होते हैं जो मेरे बहुत खास, जो मेरे लाड के होते हैं, जो सुबह सुबह उठकर ना ब्रह्म मुहूर्त में मेरी पूजा करते हैं, मेरा पाठ करते हैं, उस राम का नाम लेते हैं, उस मालिक को याद करते हैं। वही मेरे बच्चे हैं, वही मेरे कुछ खास चुनिंदा बच्चे हैं, जिन पर ना मेरा आशीर्वाद, कृपा दोनों हाथों से हो रही है। कृपा कहो कि कृपा की बरसात हो रही है, श्रृंखला में हो रही है मेरे बच्चे। और वो मेरे बच्चे ना बिना आलस किए नींद को त्याग कर सुबह मेरे आनंद में जुड़ जाते हैं, मेरी काकड़ आरती करते हैं, मेरा नाम जाप करते हैं, मेरा ध्यान करते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ मुझे ध्याते हैं, सिर्फ मेरा नाम जाप करते हैं। और उनका पूरा दिन ऐसा निकलता है ना कि जैसे पूरे दिन में मैं ही हूँ उनके साथ। उन्हें कोई दुख, कोई चिंता नहीं सताती। उनके जीवन में ना दुख में भी वो दुख नहीं मानते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि उनका साईं उनके साथ है। हर पल साईं का हाथ उनके सर पर है, उनका कुछ भी कोई भी बिगाड़ नहीं सकता। मेरा हाथ जो है उन पर, मेरी मेहर जो है उन पर। और सुनो मेरे बच्चे, तुम जिस न्याय की गुहार लगा रहे हो ना मेरे आगे, वो न्याय तुम्हें ज़रूर ज़रूर मिलेगा। ये मेरा वादा है तुमसे। तुम बिल्कुल चिंता मत करना। तुम अपनी तरफ से अपने अच्छे कर्म करते चलो, कभी किसी का बुरा मत सोचना, कभी किसी का बुरा मत करना।
अपने मन में ना कभी भी किसी के लिए कोई भी जलन या कोई ईर्ष्या पैदा मत होने देना, क्योंकि ये ईर्ष्या ही है मेरे बच्चे जो इंसान को मार देती है, जो इंसान से गलत चीज़ें करवा लेती हैं। इंसान कभी गलत नहीं होता। आत्मा सबकी अच्छी होती है, आत्मा सबकी मेरा ही रूप होती है। बस इतना होता है, जो इंसान के मन के जो विचार है ना, जो उसकी सोच है, वही इंसान को गंदा कर देती है, वही उसके विचारों में ना अपराध ले आती है। और कुछ नहीं है मेरे बच्चे, बाकी सब मेरे बच्चे मेरे हैं। बल्कि ये कहूँगा, जो दुश्मन भी है ना तुम्हारे, जो शत्रु भी है ना, उनमें भी मेरा ही रूप है, उनमें भी मेरा ही रूप देखा करो। क्योंकि दुश्मन को ना मारने से अच्छा है कि उसकी दुश्मनी मिटाई जाए। और दुश्मनी पता है तुम कैसे मिटाओगे? उसका भला कर कर, उसकी सहायता कर कर। अगर कोई तुम्हारे साथ दुश्मनी निभाए ना तो तुम उसकी सहायता करना। तुम कहोगे कि बाबा आप ये क्या कह रहे हो? तो सुनो, सामने वाले को हमेशा परास्त कर कर आगे बढ़ना ये कहाँ की अच्छाई है। अगर किसी को तुम गिरा कर आगे बढ़ भी जाओगे तो क्या अपनी नज़रों में ऊपर उठ पाओगे? लेकिन हाँ, दुश्मन की सहायता कर कर तुम अपनी नज़रों में ऊपर उठोगे, तुम अपने बाबा की नज़रों में ऊपर उठोगे, अपनी नज़रों में ऊपर उठोगे, और वो तो वैसे ही पानी पानी हो जाएगा, शर्मोसार हो जाएगा। वैसे ही तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत है ही नहीं। देखो, तुम अपने आप को ना उससे कभी अलग मत समझो, क्योंकि हर एक व्यक्ति में मैं हूँ, हर एक व्यक्ति में मैं विराजित हूँ। तो कभी किसी का बुरा मत सोचना, कभी किसी का बुरा करने की सोचो ना, या कभी किसी का बदला लेने की सोचो, तो एक बार मुझे देख लेना, उसके अंदर तुम्हें मैं ही दिखाई दूंगा। तो तुम कभी भी उस पर वार नहीं करोगे, बल्कि उसकी सहायता ही करोगे। और अगर तुम ऐसा करोगे ना तो वो तुम्हारे कर्म बनेंगे। कभी अपने दिल पर हाथ रख के पूछो अपने आप से, क्या तुमने क्या क्या कर्म किए अपने जीवन में, और क्या तुमसे अनजाने में गलतियां हुई हैं, क्या जानबूझकर गलतियां हुई हैं। और ऐसा नहीं हो सकता मेरे बच्चे कि तुमने अपने जीवन में कोई गलती ना की हो। गलतियां तुमने बहुत की है। अगर कभी अपनी नज़र उठाकर अपने अतीत की तरफ देखोगे ना, तो शायद बहुत सारी गलतियां होंगी, और वो वक्त है आज सुधारने का, क्योंकि ये जीवन ना कब ख़त्म हो जाए किसी को नहीं पता। अपने जीवन को सफल करो, अपने जीवन को सुधारो और अपने जीवन में मेरा नाम लाओ। जितना तुम मेरा नाम जाप करोगे, जितना सेवा करोगे ना, उतना मैं तुम्हारे जीवन में उतरूंगा। तुम्हारे जीवन में मैं आ गया हूँ और तुम्हारे जीवन में अब कुछ भी बुरा नहीं होगा और ना ही मैं होने दूंगा। और सुनो, जब भी खाली होते हो ना, तो खाली समय में ना इधर उधर बातें करने से अच्छा है कि कुछ अच्छी पुस्तकें पढ़ो जो ज्ञान भरी हो, जो ईश्वर से जुड़ी हो, या फिर कुछ उसमें ज्ञान हो। ऐसी पुस्तकें पढ़ो जहां तुम पढ़कर ना बहुत आगे निकल सकते हो।
जहाँ ज्ञान से तुम अंधकार को मिटा सकते हो, तुम बहुत कुछ कर सकते हो, तुम दूसरों के लिए प्रेरणा बन सकते हो, तुम कर सकते हो। अगर बड़े लोग अच्छे रास्तों पर चलेंगे, अच्छी संगत में रहेंगे, तो छोटे भी उन्हें ही देखकर उन्हीं के पीछे पीछे चलते हैं। अगर बड़े गलत रास्तों पर चलेंगे तो छोटे तो अपने आप चलेंगे ना, क्योंकि छोटे उन्हीं को देखकर आगे बढ़ते हैं, उन्हीं के रास्ते पर चलते हैं। और सुनो मेरे बच्चे, तुम अभी हाल ही में बच गए। तुम्हें पता है क्यों बचे हो? क्योंकि तुमने कुछ दिन पहले, याद करो, कुछ दिन पहले तुमने किसी की सेवा की थी, किसी ज़रूरतमंद को तुमने कुछ दिया था और उसी की दुआ है, उसी का आशीर्वाद है तुम पर, जिसे तुम आज बच गए। क्योंकि आज ना तुम पर एक बहुत भारी संकट था और वो उसी इंसान की वजह से टल गया जो तुमने सेवा की थी। अब तो तुम्हें विश्वास होगा कि जब मैं तुमसे सेवा लेता हूँ, चाहे मैं साईं सा चरित्र की लूँ या मैं किसी ज़रूरतमंद की सहायता तुमसे करवाऊँ ना, तो वो मैं यूँ ही नहीं करवाता। हर एक चीज़ के पीछे कुछ ना कुछ कारण होते हैं, हर एक चीज़ के पीछे कुछ ना कुछ होता है मेरे बच्चे। और सुनो, तुम्हारे शरीर में जो बीमारी है, जो परेशानी है, तो एक काम करो मेरे बच्चे, रोज़ नौ बार कष्ट निवारण मंत्र का जाप करो। आगे मेरा उदी जल रखो और उस उदी जल को नौ कष्ट निवारण मंत्र समाप्त करने के बाद उसे पियो। फिर देखना, उस पर विश्वास करना, तुम्हारी जो भी बीमारी है, जो भी रोग है, वो ऐसे दूर भाग जाएगा ना कि जड़ से ही खत्म हो जाएगा। सबने हाथ खड़े कर दिए हैं ना, लेकिन मैंने हाथ नहीं खड़े करे हैं। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हारी सारी बीमारी को खत्म कर दूँगा। उदी जल लेना नौ कष्ट निवारण मंत्र के साथ में, तुम देखना कि कैसे वो सारी बीमारियाँ दूर भाग जाएँगी जड़ से और कभी लौट कर वापस नहीं आएँगी। तुम देखना, विश्वास करो, एक बार विश्वास कर कर देखो मेरे कहने पर, क्या करिश्मा होगा ना। फिर तुम खुद आकर सबको बताओगे, पूरी दुनिया को चिल्ला चिल्ला कर बताओगे कि तुम्हारे बाबा ने तुम पर क्या करिश्मा किया है। और मैं चाहता भी हूँ कि तुम बोलो, तुम करो, क्योंकि ना ऐसा करने से ना मेरे और बच्चे तुम्हारे माध्यम से और भी मेरे बच्चे मुझसे जुड़ेंगे। जब तुम जाकर अपने अनुभवों को मेरे बच्चों को बताओगे ना, तो जो टूटे हुए मेरे बच्चे हैं, जिनका विश्वास डगमगा गया है, जो डोल गए हैं ना, वो दोबारा से मुझसे आकर जुड़ेंगे। और सुनो, बहुत जल्द ना तुम मेरे पालकी में आने वाले हो, मेरे पालकी में शामिल होने वाले हो मेरे बच्चे। तुम्हारा बहुत दिनों से मन है ना कि साईं की पालकी में तुम्हें शामिल होना है, तो तुम साईं की पालकी में शामिल होगे, ज़रूर होगे। तुम्हें मैं बुलाऊँगा, जहाँ पर पालकी है ना वहाँ पर मैं तुम्हें आमंत्रित करूँगा, तुम वहाँ पर पहुँचोगे। तुम देखना, तुम आ पाओगे मेरे बच्चे, चिंता बिल्कुल मत करना। तुम्हारा साईं है ना, ऐसा कैसा हो सकता है कि मैं बुलाऊं और तुम ना आओ? तुम्हें आना पड़ेगा, खींच कर तुम्हें अपने पास बुलाऊँगा। और सिर्फ बुलाऊँगा नहीं, अपने पास बुला करना तुम्हें दर्शन भी दूँगा, तुम देखना, तुम्हें मेरे दर्शन होंगे, तुम देखना मेरे बच्चे, ऐसा होगा ज़रूर होगा। और तुम्हें लग रहा है ना कि मैं तुमसे नहीं किसी और से कह रहा हूँ तो तुम खुद ही देख लेना। सामने वाले के मन बदल रहे हैं तुम्हारे लिए धीरे धीरे उनके विचार तुम्हारे प्रति प्रेम वाले, भाव वाले हो रहे हैं मेरे बच्चे। ये सब तुम्हारे भक्ति की वजह से है, सब कुछ मेरे आशीर्वाद से हो रहा है। खुश रहो। आज का साई संदेश समाप्त हुआ।